असलाम अलेकुम वीवर्स कैसे हैं आप सब आई होग कि आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआउं से लहमदोलिल्ला मैं भी एक्तम ठीक हूँ तो आज मैं शेयर करने जा रही हूं आपके साथ ड्रेसिंग और्गनाइजेशन देखें एक दो दिन पहले ही मैंने ये ड्रेसिं होते हैं घर में तो चीजे इधर उदर हो ही जाती हैं कितना भी चाहें आप समयट लें तो इसलिए आज में पूरा ड्रेसिंग क्लीन करने वाली हूं सारा समान बाहर निकालके दुबारा से इसको और्गनाइज करने वाली हूं ये देखें किस तरह से बिक्रा हुआ है सारा समान और मेरे ड्रेसिंग में काफी अच्छा स्पेस है समान को और्गनाइज करने के लिए तो मुझे अपना सारा समान यहीं पर रखना ज्यादा पसंद है और अच्छे से इजली सारा समान और्गनाइज हो भी जाता है डेली यूज का सारा कोस्मेटिक स्किन केर प्रोडक्त में इसी में रहता है तो चलिए क्लीनिंग श्रू करते हैं तो मैंने स्क्राट किया है उपर वाली ड्रोर से ये शेक्शन वैसे मैंने उपर का साफ कर लिया था दो दिन पहले अभी मैंने इसी का बेंगल वाला एरिया है यह मेरा इसके अलावा भी मेरे पास एक अलग से बेंगल बॉक्स है और इसमेशे में सारा समान बाहर निकाल leg holy ी एक बेंगल का पाईप मैंने इसमें से निकाल के रखा हुआ है ताकि मैं यहां पर थोड़ा सा Samani store कर सकूं इए, तो यह मैंने सारा समान क्लीन करके सेट कर दिया है, तो यह क्लीन करने के बाद मैं आ गई हूं दूसरे साइड पर और यहां से इस सारा समान बाहर निकाल लूँघी और यहां पर मैंने कुछ पेपर बिछाए गए हैं इनको भी मैं अच्छे से क्लीन करके वापसे लगा दूंगी और यहां पर सामने मैंने वाल पेपर पेस्ट किये हैं तीनों सेक्षंस में और यह मेरे बेटे में मुझे पना कर लिया था मदर स्टेपर कार्ड तो मैं इसे संभाल के रखती हूं हमेशा और यह मैंने कुछ इस्टिकर्स पेस्ट किये थे यहां पर जो की निकल गए थे तो मैं इनको दुबारा से पेस्ट कर रही हूं मुझे नीचे तक सारा समान निकाल कर उसको अच्छे से क्लीन कर लूँगी पर देख्या है मैंने सारा क्लीन कर लिया है और यह सारा समान लिया है मेरे डेली यूज का सभी समान इसमें अच्छे से अर्जेस्ट हो जाता है अब मैंने अच्छे से क्लीन करने के बाद वापस से सेट करती जाओंगी यह सब मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है तो अब शुरू करती हूँ मैं इसके बाद मैंने हेर इस्पा और उसके पर मैंने पर्फ्यूम रखा है और यह जैड का टेलकम पाउडर है और जैसे की गर्म आब आने वाली है तो मैं इक पाउडर और लेकर आए थी डिमार्स से और यह बोटल जो है छोटी सी इसमें मैंने आवे जमजम का पानी रखा हुआ है और एक मैंने फेश वाश रखा हुआ है और यह बट्स मैंन रखे हुए हैं और एक नाइट क्रीम है और टूट पीक्स हैं तो एक शेल्फ हो गया हमारा कंप्लीट उसके बाद में मैंने यह तीन से चार बास्किट्स लिए है छोटी छोटी समान को अच्छे से और्गनाइज करने के लिए ताकि समान सारा बिखरे नहीं तो मैं उन्हें अच्छे से सेट करती जाओंगी और बास्किट में और फिर नह लगाते जाओंगी तो यह मैने सारी मैडिसिन को इसमें रख लिया है इसमें मैंने मैडिसिन ओईल विक्स वेपर और में नोज डोब अगरा इसमें रखी हुई है ौर यह मैंने दूसरी बास्किट त्यार किये है इसमें मैंने अपनी फेशल बैंड कुछ makeup brushes वगरा रखे हैं और ये मेरा facial का कुछ समान है जो मैं अपने यूज के लिए रखती हूँ और ये tanning वगरा के लिए scrub cream और face mask है जो कि मैंने अपने husband के लिए रखा हुआ है तो ये second वाली बास्केट मैंने रेडी की है इसमें मैंने एक foundation और conditioner garnier का मैंने इसमें रखा हुआ है उसके बाद में मैं यहाँ पर अपने कुछ bands लगा लूँगी पूनी जोगरा के लिए उसके पाद मेरे पास ये कुछ हिजाब के लिए भी पिन रखी हुई थी और और उसके बाद में मेरे पास कुछ ये safety pin रखी हुई थी जो कि मैं इन्हें सामने ही रखती हूँ ताकि मुझे कभी यूज में लेनी हूँ तो जल्दी से मुझे मिल जाती है मुझे दूनना नहीं पड़ता तो इन कभी को मैंने एक जगर खटा किया है और मैंने सोचा है कि मैं इसको एक डबी में अलगी डाल देती हूँ तो वह वाला section भी हमारा second वाला complete हो चुका है तो अब आते हम थार्ड section की तरफ तो यह color queens की एक lipstick shade है जो मुझे बहुत ही जादा पसंद है और यह sugar की lipstick है mini lipstick बट यह shade बहुत ही प्यारा है तो इस section के लिए भी मैंने एक basket ready की है जिसमें मेरी सारी lipstick compact powder pancake और serum moisturizer वगारा थे और यह एक stand मैंने प्रेडी किया है जिसमें lip liners वगेरा eyelash curler और इसमें three sections थे और इसके आगे वाले section में मैंने हिदाब pins और safety pins टके हुए थे और इसके पीछे वाले दो sections में मैंने tedious meter selfie stick और face wash और तो यह वाला section भी हमारा complete हो चुका है अब आते हैं हम fourth section की तरह तो उसके लिए भी मैंने एक basket ready की है तो यह वाली सबसे बड़ी basket थी और यह वाला space भी सबसे ज़्यादा था तो इसमें मैंने एक hair spray रखा हुआ है एक खाली डबा था पॉंस क्रीम का और यह salt की दो डब्यां थी उसके बाद में यह कुछ फेस पाउडर और आई-लाइनर थे जेल आई-लाइनर जोगी में बहुत ही कम use करती हूं उसके बाद मैंने यह बैग बनाया था खुद ही वाल पेपर से तो इसमें मैंने कुछ समान रखा हुआ है कुछ hair accessories कुछ buns वगएरा hair style के लिए hair से related मैंने इसमें समान थोड़ा रखा हुआ था और यह बहुत ही क्यूट सा बनकर रेडी हुआ था तो यह section भी हमारा complete हो चुका है और यह मैंने एक चोटू सा स्टेंड रेडी किया था इसमें मैंने सभी तो इसमें मैंने gift packing के लिए सारा समान रखा हुआ था चीट्स रिबन वगएरा सारी चीज़े मैंने इसी में रखी हुई थी तो अब आज आते हैं हम इसके डॉर की साइट पे तो इसकी डॉर की साइट पे भी मैंने कुछ लगाए हुए थे hanging clips ताकि मैं कोई चीज़े इस पर हैंक कर सकूं और इस डॉर का भी अच्छे से यूज कर सकूं तो यह मेरा माइक है जो कि मैं एक साइट पर उधर हैंक कर रही हूं तो इधर मैंने सभी मास्क वाश करके रखे हुए एक्स्ट्रा में ताकि हमें कभी यूज में लेना हो तो फॉरन से हम यहां से ले सकते हैं तो यह हमारा रेडी हो गया है और यह देखे एकतम कितना और्गनाईज लग रहा है और एकतम नीट एंड क्लीन और यहां पर मैंने कुछ अपने हस्बेंड की और अपने बेटे की वाचिस टांग दीती यहां पर वाचिस हैंग कर दीती और इसके बाद में मैंने कुछ ग्लासिस इनके वहां पर हैंग कर दी थे ताकि यहां से इजी हो इनको लेना अगर आज का मेरा यह ड्रेसिंग ओर्गनाईजेशन वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लेश शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा सब्स्राइब करना ना भूलें अल्ला हाफीज प्लासि हाँ